Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बेसन ब्रेड टोस्ट की रेसिपी। बेसन और ब्रेड से बनने वाले इस नाश्ते की रेसिपी बहुत ही क्विक और सिंपल है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस नाश्ते के लिए सबसे पहले हम बेसन का एक घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो हमने यहाँ पर 150 ग्राम बेसन लिया है। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। हमने हाफ़ टी स्पून नमक डाला है। इसी के साथ ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून चाट मसाला और ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर। तो पहले इन सारे सूखे मसालों को हम बेसन के साथ अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका घोल बनाकर तैयार करेंगे। पानी हम इसमें एक साथ नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हमें ऐसा घोल बनाना है कि जिसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने जो घोल बनाया है उसकी कंसिस्टेंसी हमने कुछ ऐसी रखी है। ना ही हमने इसे ज़्यादा गाढ़ा बनाया है और ना ही ज़्यादा पतला। और इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे half teaspoon chilli flakes. Chilli flakes की जगह आप यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसी के साथ हमें इसमें कुछ वेजिस डाल देने हैं, जैसे कि प्याज, हरी मिर्च, टमाटर और हरा धनिया। इन सारी सब्जियों को हमने बारीक काट लिया है। हमने यहाँ पर प्याज, हरा धनिया और हरी मिर्च की क्वांटिटी दो टेबलस्पून जितनी रखी है और टमाटर की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखी है तो हमने टमाटर तीन टेबलस्पून जितने लिए हैं। और यहाँ पर आप छोटी वाली हरी मिर्च का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। हमने जो हरी मिर्च ली है वो ज़्यादा तीखी नहीं है। अच्छे से मिला लेंगे और यहाँ पर हमारा घोल बन चुका है। अब ब्रेड टोस्ट बनाने के लिए हमने एक पैन अच्छे से गर्म कर लिया है और इसमें हम एक टीस्पून जितना तेल डालकर इसे पूरे पैन में अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। आप यहाँ पर तेल की जगह बटर या फिर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब हमने जो घोल बनाकर रखा है उसमें हमें ब्रेड की स्लाइसेस को डीप करके इसकी दोनों तरफ घोल अच्छे से अप्लाई कर लेना है और इसे हम लो फ्लेम पर सेकेंगे। इसे सेकते वक्त हम गैस की फ्लेम को हाई या फिर मीडियम नहीं रखेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा। तो हमने ब्रेड को एक तरफ से तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पर सेक लिया और इसकी दूसरी साइड पर हम थोड़ा सा तेल अप्लाई कर देंगे और इसकी साइड को चेंज करके दूसरी तरफ से भी इसे तब तक सेकेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प ना हो जाए।
तो दूसरी तरफ से भी हमने इसे तीन से चार मिनट के लिए सेक लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा एक बेसन ब्रेड टोस्ट बनकर तैयार है। बाकी के घोल में से इसी तरह हमें बेसन ब्रेड टोस्ट बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो हमने जो घोल बनाया है वो आठ ब्रेड टोस्ट बनाने के लिए काफ़ी है। तो देखा आपने इसकी प्रिपरेशन कितनी आसान है। सिर्फ पाँच से दस मिनट में बहुत ही बढ़िया बेसन और ब्रेड का नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। आप बच्चों के लिए टिफ़िन बॉक्स में भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।